कि दरिया तेरी अब खैर नहीं, बूंदों ने बगावत कर ली है। कि दरिया तेरी अब खैर नहीं, बूंदों ने बगावत कर ली है। नादान ना समझ बुज्जिल इनको, लहरों ने बगावत कर ली है। हम परवाने हैं मौत समा, मरने का किसको खौफ यहाँ। रे तलवार तुझे झुकना होगा, गर्दन ने बगावत कर ली है, गर्दन ने बगावत कर ली है। नमस्कार साथियों, जय हिंद। मैं आपका साथी राजपाल चौधरी स्वागत करता हूं मेरे सभी नौजवान और विद्वान साथियों का Study Exam Academy में। सभी मेरे विद्वान साथी लाइव जुड़ जाएं। साथियों, आज की जो क्लास होने वाली है बहुत ही ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। अब अपनी शाम को सात बजे रेगुलर यानी हमेशा क्लास चलेगी, तो सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी चैनल के माध्यम से आपको महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी मिलती रहेगी। साथियों, आज हम कवर करेंगे सूचना सहायक का जो पेपर है, इसके अलावा जो विद्यार्थी जूनियर अकाउंटेंट का भी पेपर देने जा रहे हैं, दोनों को यहाँ पर क्लोज में यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि जो कंप्यूटर के सवाल पूछे जाएंगे कंप्यूटर भी हम कवर करेंगे, रीजनिंग के कुछ सवाल करेंगे, साथ में हम राजस्थान के जीके यानी Rajasthan gk के भी कुछ सवाल इस क्लास में कवर करेंगे। तो सभी मेरे विद्वान साथी एक बार क्लास को लाइव लाइक और शेयर कर दें, जुड़ जाएं। पहला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है मेरे दोस्त कि कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ है। आप निश्चित रहें आपके एग्जाम तक मैं आपको कंप्यूटर के जितने भी सवाल है वो कंप्लीट करवा दूंगा। इसके अलावा यदि आप कंप्यूटर की 3000 प्रश्नों की एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की यदि आपको ई बुक चाहिए तो आप Study Exam Academy का ऐप डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो उस एप्लीकेशन में आपको एक ई बुक मिल जाएगी, उसको आप अच्छे ढंग से एक बार पढ़ लेना, क्योंकि पिछले पेपरों में जितने भी सवाल पूछे गए हैं वो उसमें कवर किए गए हैं। कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? बिजली की मशीन, मन वाला व्यक्ति, गणना करने वाला या लैटिन भाषा का एक शब्द है। दोस्तों कंप्यूटर का शाब्दिक, कंप्यूटर देखो एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है और इसका अर्थ क्या है? शाब्दिक गणना करने वाला, कंप्यूटर से गणनाएं की जाती है। तो सी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। किस किस विद्यार्थी का यहाँ पर राइट आंसर आ रहा है मैं एक बार देख लेता हूँ कमेंट। बिल्कुल गुड इवनिंग सभी दोस्तों का welcome है। गणना करने वाला। नेक्स्ट सेकंड सवाल आपके सामने है कि कंप्यूटर शब्द का उद्भव कौन सी भाषा से हुआ है? भाई कंप्यूटर कौन सी भाषा का शब्द है? उर्दू, जर्मनी, लैटिन या फ्रांसीसी। कंप्यूटर शब्द का उद्भव कौन सी भाषा से हुआ है? तो साथियों कंप्यूटर अपना लैटिन भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का है? लैटिन भाषा। जो भी साथी सी आंसर दे रहे हैं बहुत ही बढ़िया भाई, सभी का राइट आंसर आ चुका है। नेक्स्ट सवाल है कि विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है?
विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस 15 जुलाई, 2 दिसंबर, 12 जनवरी, 14 नवंबर। साथियों 12 जनवरी को आज कौन सा दिवस है? राष्ट्रीय युवा दिवस है। कौन सा दिवस है मेरे दोस्त? राष्ट्रीय युवा दिवस। कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है 2 दिसंबर को। तो जो साथी बी आंसर दे रहे हैं उन सभी का क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। 14 नवंबर को कौन सा दिवस है? बाल दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि किसी वर्ष 18 मई को शनिवार था तो इसी वर्ष 9 दिसंबर को कौन सा वार होगा? रविवार, सोमवार, मंगलवार या बुधवार? ये आपकी रीजनिंग का सवाल आ चुका है। रीजनिंग का सवाल आ चुका है कि 18 मई को शनिवार था तो 9 दिसंबर को कौन सा वार होगा मेरे दोस्त? 9 दिसंबर को कौन सा वार होगा? जल्दी से आंसर बताएं, देखें किस किस का राइट आता है। साथियों मई की मैं सबसे पहले आपको देखना है कि 18 मई से 9 दिसंबर तक का टाइम निकालो, देखें किस किस का राइट आता है। जल्दी से आंसर बताएं देखें। देखो 18 मई, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई। मई महीना कितने दिन का हो गया भाई? 31 दिन का होता है। तो 18 निकल गए तो पीछे मई महीने के दिन बचे 13। कितने बचे? 13। उसके बाद में मई के बाद में जून, जून के कितने बचे? जून के आपके बच गए 30, जुलाई के 31, अगस्त के 31, इसके अलावा सितंबर, सितंबर के 30, अक्टूबर के अक्टूबर के 31, नवंबर के 30 और दिसंबर के 9 दिन। रीजनिंग का सवाल है और आपने अच्छे ढंग से पढ़ रखा होगा कि भाई देखो मई, मई में कितने दिन होते हैं? मई महीने में 31 दिन होते हैं। तो 31 में से 18 दिन तो चले गए, पीछे बचे 13। अब 13 को हम डायरेक्ट भी 7 के पहाड़े से हम काट सकते हैं, 7 का भाग देकर। उसके बाद में अगला महीना आता है, यानी मई से दिसंबर के बीच में जो महीने हैं उनको आपको निकालना है। है मई के बाद में आता है जून, जून में दिन होते हैं 30, तो 30 में डायरेक्ट 7 का भाग दिया तो 7 चौक 28, पीछे शेष बचता है 2। कितना बचा? 2, डायरेक्ट काट दो। इसमें 7 का भाग दिया 31 में तो 3 बचा, और 30 में दिया तो 2, 31 में भाग दिया तो शेषफल बचा 3, ठीक है, और इसमें दिया तो 2, और इसमें दिया तो कितने बचे? 6। तो अब इन सबको ऐड कर लो, 6 2 8 और 8 और 6 14, इसके अलावा 2 16, 2 18, 2 20 और 21, कितने आगे? एक बार वापस निकाले देखें कितने आते हैं, एक बार निकालो देखें, 13, 30, 31, 31, 30, इकतीसवां, 30 और 9, कितने हुए? छह दो आठ, आठ और छह चौदह, चौदह और दो सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, इक्कीस और दो तेईस, तेईस। तो तेईस में भाग दिया सात का, तो सात री इक्कीस, पीछे शेषफल बचे दो, कितने बचे? दो। शेषफल दो बचते हैं तो इस दो को जोड़ लो। शनिवार में दो जोड़े तो शनिवार में दो दिन आगे जोड़े तो क्या हो गया? रविवार और सोमवार, तो सोमवार भी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। तो ये कैलेंडर का एक सवाल है। अगला सवाल देखते हैं, 2021 का कैलेंडर कब दोहराएगा? ये देखो कैलेंडर का सवाल है। 2021 का कैलेंडर 2032 में, 35 में, 38 में और 25 में। 2021 का कैलेंडर कब दोहराएगा? जिसने रीजनिंग की अपने ऐप से क्लास लिए उसका राइट आंसर आएगा निश्चित तौर से। मैंने बताया था कि जो कैलेंडर होता है वो हर 11 वर्ष से दोहराता है, हर 11 वर्ष से दोहराता है, लेकिन उससे पहले का वर्ष ध्यान रखना है। यदि लीप वर्ष है, 2021 से पहले का जो वर्ष है वो है 2020, और 2000 वर्ष अपना 20 क्या है? लीप वर्ष है, तो ये दोहराएगा 6 वर्षों से, यानी कि 2021 में 6 जोड़ूं तो 2027, यानी 2027 में दोहराएगा। तो गुरुजी 2027 तो ऑप्शन में नहीं है, तो 2027 के आगे और जोड़ लो 11 है, तो कितने हो गए? 38, तो 2038 में दोहराएगा। तो सी आंसर अपना राइट हो जाएगा। जो विद्यार्थी सी बता रहे हैं उन सबका करेक्ट है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी झील राजस्थान का नंद कानन कहलाती है? कौन सी झील कहलाती है भाई राजस्थान का? कोलायत झील। कोलाई झील कहां पर है? बीकानेर में है। कपिल मुनि का आश्रम यहीं पर है। फॉय सागर झील, सिलीसेढ़ झील, रामगढ़ झील। राइट आंसर बताओ देखे राजस्थान का नंद कानन कौन सी झील कहलाती है? क्या हो जाएगा? बिल्कुल सिलीसेढ़ झील। सिलीसेढ़ झील ये कहां पर है साथियों? अलवर में है। कहां पर है सिलीसेढ़ झील? अलवर में है। अगला नेक्स्ट सवाल, त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर कहां पर स्थित है? बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर या बीकानेर? त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर कहां पर है? बांसवाड़ा में है भाई। कहां पर है? बांसवाड़ा, राजस्थान का सबसे दक्षिण का जिला है। है? नेक्स्ट, जहां से कर्क रेखा गुजरती है। राजस्थान में सड़कों का न्यूनतम घनत्व किस जिले में है? सबसे कम घनत्व सड़कों का जैसलमेर, राजसमंद, धौलपुर या बाड़मेर? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जैसलमेर। कहां पर है? जैसलमेर में है। तो जो साथी ए आंसर दे रहे हैं जैसलमेर, उन सब का राइट आंसर आ चुका है। राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? 1 मार्च 2001, 16 सितंबर 2003, 9 अगस्त 2002 या 18 दिसंबर 2004। अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई? 16 सितंबर 2003 को। यह सवाल भी आ चुका है, एग्जाम में पूछा जा चुका है।
राजस्थान के किस शहर में सीमेंट का उत्पादन सर्वाधिक होता है? चित्तौड़गढ़, जयपुर, भरतपुर या दौसा? सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में कहां पर होता है? चित्तौड़गढ़ जिले में होता है भाई। कौन सा जिला है? चित्तौड़गढ़। और चित्तौड़गढ़ में राजस्थान का सबसे बड़ा दुर्ग है, है चित्तौड़ का किला। कि गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया। मेसा के पठार पर स्थित है चित्तौड़ का किला। राजस्थानी परिधान के प्रतीक है पगड़ियां, पायजामे, परेके और पायजामे, समस्त वर्णित विकल्प, यानी तीनों विकल्प। तो तीनों विकल्प ही है। डी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। राजस्थान का प्रसिद्ध बेणेश्वर मेला किस महीने में भरता है? पौष, आषाढ़, फाल्गुन या माघ? बेणेश्वर मेला, बेणेश्वर धाम कहां पर है? बेणेश्वर धाम, बेणेश्वर धाम तो है भाई डूंगरपुर जिले में। कहां पर है? डूंगरपुर जिले में तीन नदियों का संगम होता है। कौन कौन सी तीनों नदियां हैं? सोम, माही और जाखम। तीन नदियों का क्या होता है? संगम होता है, मिलती है। त्रिवेणी संगम बनता है जहां तीन नदियां आकर मिलती है। कौन से महीने में? माह, माह महीने में, माघ में। माघ पूर्णिमा को लगता है ये मेला, ये पूछा जाता है कई बार डूंगरपुर जिले में माघ पूर्णिमा को। अगला सवाल देखो कंप्यूटर का है कि एनालिटिकल इंजन का आविष्कार कब हुआ? 1933, 1833, 1947 या 2000 में। एनालिटिकल इंजन का आविष्कार कब हुआ? कब हुआ था? 1833। बी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि माइक्रोसॉफ्ट विंडो का प्रयोग कौन सी पीढ़ी में हुआ? प्रथम, दूसरी, तीसरी या चतुर्थ? साथियों देखो माइक्रोसॉफ्ट जो विंडो है इसका उपयोग, इसका प्रयोग किया गया कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी में। कौन सी पीढ़ी में? चतुर्थ पीढ़ी में। देखो कंप्यूटर की जो पीढ़ियां हैं वो आपको याद रखना ही रखना है। जितने भी पांचवी पीढ़ी अभी वर्तमान में चल रही है तो इसके बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं कंप्यूटर की पीढ़ियों के बारे में, क्योंकि यहां से सवाल आपको एक पूछा ही जाता है हर एग्जाम में। कंप्यूटर की जो पहली पीढ़ी है ये 1942 से 1955 में है। 1942 से 1955 में, ठीक है। यहां पर देखो इसमें ध्यान रख लेना, ये आपको जो डेट है, जो सन है, ये अलग-अलग मिलेगी अलग-अलग किताबों में, एग्जाम में कभी नहीं पूछी जाती है, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना, अलग-अलग आपको मिल सकती है। कोई विद्यार्थी बोलेगा कि अलग है तो अलग-अलग किताबों में अलग-अलग मिल सकती है, लेकिन आपको पीढ़ी ध्यान रखना है। प्रथम पीढ़ी में क्या हुआ था, इसमें वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग हुआ था, ये पूछा जाता है। वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग हुआ और स्टोरेज हेतु मैग्नेटिक ड्रम का उपयोग किया गया, पंच कार्ड का उपयोग हुआ था। यह पूछा जाता है कि वह पंच कार्ड, वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी में हुआ, तो प्रथम पीढ़ी में हुआ था, ठीक है। दूसरी पीढ़ी के बारे में हम बात करते हैं कंप्यूटर की, तो साथियों कंप्यूटर की जो दूसरी पीढ़ी है यह 1955 से 1964, इसमें ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया। किसका प्रयोग हुआ? ट्रांजिस्टर का। यह सीधा सवाल आता है कि ट्रांजिस्टर का प्रयोग कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी में हुआ था, तो हमें ध्यान रख लेना है दूसरी पीढ़ी में। तीसरी पीढ़ी में उन्नीस से लेकर उन्नीस तक तीसरी पीढ़ी, और इसमें आईसी चिप का प्रयोग किया गया। कौन सी चिप है? आईसी। आईसी का पूरा नाम क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्किट। इसका प्रयोग किया गया आईसी चिप का। ये भी देखो कई एग्जाम में आ चुका है ना। उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा फोर्ट्रॉन का उपयोग हुआ, ठीक है, उच्च स्तरीय भाषा का, ये भाषा भी पूछी जाती है। वही चीज बता रहा हूं जो एग्जाम में पूछी जा चुकी है हमारे। हाँ, चतुर्थ पीढ़ी की मैं बात करूं साथियों, कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी तो 1975 से 89 तक है। इस पद में नहीं पीढ़ी में वीएलएसआई का उपयोग किया गया। वीएलएसआई और यूएसआई ये दोनों देखो एग्जाम में इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है। राजस्थान पुलिस में पूछी गई कांस्टेबल में वीएलएसआई बताओ देखे, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड, कौन कमेंट कमेंट करो देखे वीएलएसआई का पूरा नाम क्या होता है। हाँ, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेट। इस पीढ़ी को कंप्यूटर की क्रांतिकारी परिवर्तन पीढ़ी कहते हैं। माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाने लगा कौन सी पीढ़ी में? माइक्रो प्रोसेसर का चतुर्थ पीढ़ी में। अगली पंचम पीढ़ी की बात करें तो 89 से अब तक चल रही है, अभी चल रही है पांचवी पीढ़ी। इसमें यूएलएसआई का प्रयोग किया गया। किसका किया गया? यूएलएसआई। यूएलएसआई और वीएसआई दोनों का पूरा नाम पूछा जाता है, है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेट। तो ये याद रख लेना इनके फुल फॉर्म, ये पूछी जाती है एग्जाम में। नेक्स्ट अगला सवाल है साथियों कि डिफरेंस इंजन का आविष्कार किसने किया? डिफरेंस इंजन का आविष्कार Charles Martin, Charles Babbage, Seymour Cray या थॉमस रो। तो ये चार्ल्स बेबेज ने किया था। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक और कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। तो आज की क्लास में कितने सवाल थे? टोटल पंद्रह सवाल थे और आपके कितने सवाल राइट हुए हैं, आपका क्या स्कोर रहा है, आप एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि आप कंप्यूटर अलग से पढ़ना चाहते हो कि भाई एक सेपरेट क्लास डेली कंप्यूटर की लगाई जाए एमसीक्यू सवालों की, ताकि हमारा ज़्यादा से ज़्यादा और टॉपिक वाइज प्रैक्टिस हो सके, तो आप कमेंट करके बता दें, अपनी राय ज़रूर दें ताकि हम रेगुलर उसकी क्लास लगा सकें।